दोस्तो आरमेलट पर आप से वीक श्वायत है, दोस्तो आर्बी के गवर्णर साहब नियुका आज के रेट में सुप्रीम कोट जो ओडर थर लोन मोर्टर मोर्टर में एक्स्टेंशन और साथै साथ एनपी वाला जो उसको लेकि आरबी के गवर्णर साहब ने बहुत बना बय फृइपका और विडियो luck देखेगा और बहुत बरी दिवाली धहा इसको कह सकते हैं ये जो खबर है दोश्तो वीडियो को बिल्कुल मिंस्पारी सबूस्क्राइब करेंगी which तो यहां पर देखेगा आज के डेट में अपडेट भी इस वेब साइट पर हम लोगों ने करी है यहां पर देखेगा आज के डेट आज कीते तरहें के दोस्तों देखे 25 अगस 2021 है न और 25 अगस 2021 को आर्बे की गवर्णर सबसक्ति कांदा दास साहब ने एक इंटर्व्यू द तो वेखे लिखर जा गठांट आज करेंगे यह था यह रापन whenever you have in life करना चाहते हैं तो आप पाट टाइम है फॉल टाइम या फिर आप ओनलाइन अर्नि करना चाहते हैं तो आपका लोन क्रेडिट काड्र से रिलेटेब की समस्या और साथ-साथ earning वगएर करना चाहते हैं, करना तो चाहते हैं, तो आप यहाँ पर देखे, 1550 रुपई से सर्विस स्टार्ट है, इसमें आपको आपके loan से related, credit card से related, civil score से related, या loan से related, किसी तरह की किसी तरह की कोई समस्या है, तो वो भी उनका भी समाधान होगा, साथ-साथ एक solution इसमें मिलेगा, जिससे कि आप online earning स्टार्ट कर सकते हैं, earning स्टार्ट कर सकते हैं, जब earning स्टार्ट करेंगे, तो आपके पास पैसा हैगा, पैसा हैगा, तो फिर आप क्या करेंगे, loan और credit card का जो bill है, जो EMI है, वो भरेंगे, चलिए जी, वीडियो की description यह website जिए, उसको open क करते जाएगा, इधर आपको मिलेगा, यहां पर देखे, ECLGS 4.0 वाला आपको paragraph मिलेगा, ठीक है जी, इस paragraph के नीचे देखे, 4.0 के नीचे आपको देखे, यह वाला paragraph मिलेगा, जो आज के डिट में update किया गया है, यहां पर देखे का जब आरवी के गवर्नर सक्तिकांता दा साफ से जब पूछा गया, जो आप NPS को लेके मामला कुछ क्लियर नहीं है, तो जब कि लोन रियस्ट्रेक्चरिंग को लेके, ठीक है, ठीक है न, यहां यहां पर छुपाने की कोई बात ही नहीं है, कोई matter ही नहीं है, इसको छुपाने का है, इसको डिकलियर नहीं करने का, यहां पर मामला क्या था, देखे, सुप्रीम कोट से NPS करने को लेकर, रिस्ट्रिक्चन लगावा था, एस्टे ओर था, एस्टे ओर लगी थी न, सुप्रीम कोट नहीं क्या, जब तक हम कोई अंतीम फैसला नहीं देते, तब तक NPS का क्लासिफिकेशन होगा ही नहीं, तो ज उसी तरह से जब सुप्रीम कोट ने ओनरेवल सुप्रीम कोट ने जब NPS करने पर रोग लगा रखी थी, तो NPS का डाटा कैसे आएगा, ठीक, उसके बाद फिर जैसे सुप्रीम कोट ने मार्च के तीसरे सप्ता, यानि 23 मार्च 2021 को इस पर लगी हुई रोग को हाटा दिया, गोट लिफ्टेड इन थार्ड वीक ओप मार्च, तो उसके बाद 31 मार्च 2021 तक पिक्चर क्या हो गया, किलियर हो गया, यानि NPS का कितना कुछ डाटा है, वो सारा चीज किलियर हो गया, सुप्रीम कोट का ओर्डर आने के बाद, यानि इस पर जो NPS क्लासिफिकेशन पर जो एकजक्ट नमबर है, एकजक्ट नमबर है, कितना NPS का एकजक्ट डाटा है, जो कितना NPS का डाटा है, या एकजक्ट नमबर हमारे पास NPS का आ गया है, एकजक्ट नमबर है, कितना परसंटेज क्या कुछ है, तो अब देखिए, जब डाटा आ गया, तो फिर आपको तो माल रहा है और NPA का जो NPA है दोस्तों वो NPA अंडर कंट्रोल है अच्छी तरीके से यह अपने आप में बहुत बरा ब्यान गवर्णर साब दे रहे हैं ठीक जी NPA का डाटा अब हमारे पास आज चुकी है अंडर कंट्रोल है इसका मतलब यह हुआ जो जब सुप्रीम कोट का और ल थच्छी करें।